कैसे हो बच्चों, पढ़ाई अच्छी चल रही है? ओके, तो आज का बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है Newton's third law. मतलब Newton's third law आज का ये जब हम टॉपिक ख़त्म करेंगे, आज की क्लास ख़त्म होगी तो बेटा आपको हर जगह, मतलब आपके डे टू डे लाइफ में Newton's third law दिखाई पड़ेगा। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहा हूँ मैं। क्यों? क्योंकि हम आज मतलब देखो मतलब Physics को पढ़ना, कुछ क्वेश्चन सोल्व करना, कुछ फॉर्मूले हमने मेमोराइज कर लिए, क्वेश्चन सोल्व करने का तरीका सीख लिया हमें, ये Physics मतलब ठीक है, ये करना है हमें, एग्जाम के लिए करना है, लेकिन केवल इसी तरीके से इस मैकेनिकल वे से Physics पढ़ने में Physics पढ़ने मतलब Physics पढ़ने का मज़ा बिल्कुल भी नहीं है। Physics पढ़ने का मज़ा किस में है? Physics पढ़ने का मज़ा इसमें है कि हमें डे टू डे लाइफ में Physics दिखाई पड़नी चाहिए कि यहाँ पर कोई भी हम देखते हैं, कोई भी एक्टिविटी होती देखते हैं तो यहाँ पर Physics कैसे यूज हो रही है। और हम मेरी कोशिश वही है, जब आपको इस तरह से आप देखना शुरू कर देंगे कैसे कि डे टू डे लाइफ में आपके कहाँ पर कौन सी Physics यूज हो रही है, तो पता है क्या, आपको Physics में मज़ा आने लग जाएगा और Physics आपको फिर मतलब एफर्टलेस बन जाएगी आपके लिए। Physics एफर्ट नहीं लगाने पड़ेंगे आपको Physics को तैयार करने के लिए, Physics को पढ़ने के लिए। और Physics आपको एक बोरिंग Subject या फिर उस तरह के Subject बिल्कुल भी नहीं लगेगा। ये बिल्कुल सही कह रहा हूँ मैं कि अगर आप डे टू डे लाइफ में देखना शुरू कर देंगे तो Physics आपके लिए वास्तव में बहुत एफर्टलेस बन जाएगी बेटा। तो मेरी वही कोशिश है। और मतलब क्वेश्चन सॉल्व करना हम सीख रहे हैं, वो तो सीखेंगे ही, हम करेंगे भी, लेकिन Physics कहाँ कहाँ लग रही है ये हम ज़रूर सीखेंगे। डे टू डे लाइफ में Physics हमें दिखाई पड़नी चाहिए, ये मेरी कोशिश है ना। चलो तो शुरू करते हैं। तो Newton's third law में हम सिंपल से बोल सकते हैं कि भाई हाँ, जो डेफिनेशन दी हुई है कि हाँ इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन, मतलब action reaction force लगते हैं, इक्वल एंड अपोजिट होते हैं ना, ये सब बात बता सकते हैं। और और सो सिंपल बहुत क्रिस्पी डेफिनेशन है, देखो क्या है, to every action there will there is always an equal and opposite reaction, है ना। और दूसरी तरफ जो डेफिनेशन दी है वो क्या है, if a body A exert a force F on another body B and then B exert a force of minus F on A. तो कौन सी डेफिनेशन सही है, मतलब कौन सी गलत है या सही है या दोनों सही है या कौन सी बेटर है, चलो हम इसको भी डिस्कस करेंगे। लेकिन केवल हम ये डिस्कस नहीं करने वाले, आज हम डिस्कस करने वाले हैं क्या कि बर्ड कैसे फ्लाई करते हैं, बर्ड में मतलब वहाँ पे Newton's third law कैसे काम करता है, आप चलते हो तो Newton's third law कैसे काम करता है, when you walk तो उस टाइम पर Newton's third law कैसे काम करता है, इसके साथ में जो कार जा रही है, कोई व्हीकल जा रहा है, उस टाइम पे Newton's third law कैसे काम कर सकता है ना, या फिर स्विमिंग हो रही है तो वहाँ पर Newton's third law कैसे काम करता है, आपकी एरोप्लेन उड़ रही है तो वहाँ पर Newton's third law कैसे काम करता है, ये सब चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं। बड़ा मज़ा आने वाला है आज के। तो चलिए फिर शुरू करते हैं उस हिसाब से। अच्छा ये बताइए, दोनों में से हम दोनों जो डेफिनेशन है, ये वाली डेफिनेशन और ये वाली डेफिनेशन, दोनों में से करेक्ट कौन सी है? दोनों करेक्ट हैं या दोनों इक्वली करेक्ट हैं, या फिर ये ज़्यादा करेक्ट है ये कम करेक्ट है, मतलब ये ज़्यादा बेटर है अगर हम कंपेयर करें, या फिर ये बेटर है ये मोर कम्प्रहेंसिव है, ये आपकी इससे मतलब इससे बेटर है, तो कौन सी है? थोड़ा सा सोचो एक बार, सोच के दिमाग लगाओ। हाँ बिल्कुल, ये पढ़ते आ रहे हैं आप, एट्थ नाइन्थ से पढ़ते आ रहे हैं कि to every action there is always equal and opposite reaction. बहुत क्रिस्पी डेफिनेशन है और इससे बेटर डेफिनेशन, मतलब इसको इससे समझना, मतलब इस डेफिनेशन ने, न्यूटन साहब ने जो डेफिनेशन ये बनाई किसके, थर्ड लॉ की, उससे क्या हुआ कि जो न्यूटन थर्ड लॉ है वो आम जिंदगी में दिखने लग गया, लोग इसको रिलेट करने लग गए कि भाई हाँ जो भी कुछ होता है, अगर मैंने अच्छा किया तो मेरे साथ अच्छा होगा ना, कर भला सो हो भला। तो ये इस तरह से मतलब ये न्यूटन का थर्ड लॉ का एग्जाम्पल हो गया ना। हाँ बिल्कुल, कि आपके आपने किसी की हेल्प की है तो ऑब्वियसली वो आपको वापस हेल्प मिलेगी, तो ये न्यूटन थर्ड लॉ। लेकिन बेटा physics की जो लैंग्वेज है, मतलब physics में physics में हम ये डेफिनेशन ठीक है, ये डेफिनेशन ठीक है, लेकिन ये एक जनरलाइज डेफिनेशन होगी जो physics के पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब जो भी action reaction की बात हो रही है वो action reaction बेसिकली फोर्स होता है। तो physics के लिहाज से ये वाली जो डेफिनेशन है जिसमें हम फोर्स की बात कर रहे हैं, ये डेफिनेशन आपकी ज़्यादा सही मान मानी जाती है। क्या कि कैसे होगा, किसकी बात करें, action का मतलब एक फोर्स, रिएक्शन का मतलब उसका मतलब दूसरा फोर्स, कैसा, इक्वल, मैग्नीट्यूड में इक्वल और डायरेक्शन में अपोजिट। माइनस एफ क्यों लिखा है? क्योंकि यहाँ पर जो action और reaction force लगते हैं वो एक ही लाइन के अलोंग लगते हैं। मतलब वो अगर आपका हम मान लेते हैं कि भाई एक्स एक्सिस है तो एक्स एक्सिस के एक पॉजिटिव एक्स एक्सिस में लगेगा, एक की डायरेक्शन पॉजिटिव एक्स एक्सिस होगी, दूसरे की डायरेक्शन नेगेटिव एक्स एक्सिस होगी। जब अगर वाई एक्सिस लेते हैं तो एक की डायरेक्शन पॉजिटिव वाई एक्सिस होगी, दूसरे की डायरेक्शन नेगेटिव वाई एक्सिस होगी, मतलब उसी एक्सिस पर लगेंगे, उसी लाइन पर लगेंगे। मतलब क्या होता है, कोलिनियर भी है और सेम, मतलब अलोंग ए लाइन है। समझ में आ रही बात? इसलिए हमने हमने और जब अगर मान लो कोलिनियर नहीं होते तो क्या करते हैं हम, वेक्टर यूज करते हैं आई जे के के फॉर्म में ना। हाँ, लेकिन यहाँ पे वेक्टर वेक्टर यूज करने की कोई जरूरत नहीं क्योंकि कोलिनियर है, एक ही लाइन में है, एक ही लाइन में है। तो क्या होगा बेटा आपका, एक को फोर्स को हम पॉजिटिव एफ ले सकते हैं, दूसरे फोर्स को हम क्या लिख सकते हैं, माइनस एफ लिख सकते हैं। बिल्कुल सिंपल सी बात है, ठीक है। तो क्या हो, ये समझ में आ गई कि यहाँ पर हम बेसिकली फोर्स की बात कर रहे हैं, physics में हम फोर्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो चलो अब इसको थोड़ा सिंपल तरीके से और समझते हैं। देखो कहाँ कहाँ अप्लाई हो रहा है न्यूटन्स थर्ड लॉ। ये जैसे सिंपल एग्जाम्पल लेते हैं, एक बच्चा है जो दीवार पर ऐसे हाथ रख के खड़ा है, तो इसका मतलब क्या हो गया, उसने दीवार पर कुछ फोर्स लगाया। दीवार पर क्या कर रहा है वो, फोर्स एग्जर्ट कर रहा है, और दीवार क्या कर रही है, दीवार भी उस पर वापस इसने फोर्स लगाया ऐसे, देखो इसने ये फोर्स लगाया ऐसे, दीवार ने क्या काम किया, दीवार ने वापस इस पर फोर्स लगा दिया, है ना। कैसे, किस तरह से होता है, क्योंकि जो रिएक्शन, नॉर्मल रिएक्शन लगती है, reaction force हमने पढ़ी थी ना नॉर्मल रिएक्शन की बात, हाँ, तो नॉर्मल रिएक्शन आपकी यहाँ पर वापस दीवार से लगती है। अदरवाइज क्या होगा भाई, दीवार वापस पुश पुश तो हो नहीं रही आगे की तरफ में, दीवार तो वहीं पर है, तो क्या करती है, इक्वल और अपोजिट फोर्स लगाती है इस पर, बच्चे पर, ठीक है। यहाँ पर जैसे ऐसे है, यहाँ पर, यहाँ पर ये फर्श पे खड़ा है, तो बच्चा इसका वेट जो लग रहा है ना, हाँ, वो इधर नीचे की तरफ लग रहा है, तो आपके जो फर्श से वो भी अगर ये मान लो हम 50 न्यूटन, 500 न्यूटन मान लेते हैं, तो ये भी 500 न्यूटन आपका ऊपर बच्चे पर लगेगा फोर्स बेटा। ये देखो इसकी डायरेक्शन ये हो गई, इसकी डायरेक्शन ये हो गई, आपका कैसे हो गए, इक्वल एंड अपोजिट। तो नॉर्मल रिएक्शन में Newton's third law अप्लाई होता है, है ना। नॉर्मल रिएक्शन की जब बात चलती है तो Newton's third law आपका अप्लाई होता है। क्या हो रहा है यहाँ पर, इसने अगर let us से कि 100 न्यूटन फोर्स इस पर अप्लाई किया है, तो इस पर भी आपकी जो वॉल है वो भी इस पर 100 न्यूटन फोर्स अप्लाई कर रही है, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में। ये एग्जाम्पल आपने बचपन मतलब पढ़े हैं, नाइन्थ क्लास से पढ़ रहे हैं आप लोग, है ना। ये जैसे देखो, अगर आपने ये ये क्या करें हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल हमने लिया कि आप जैसे बच्चे होते हैं ना स्केट करते हैं ना, स्केटिंग करते हैं, तो स्केट पर है और ये जो इसकी जो फर्श है ये कैसी है, ये आपके फ्रिक्शन लेस है मान लेते हैं, और उसने फिर ऐसे बॉल थ्रो की है, कैसे ऐसे बॉल थ्रो की है, तो क्या हो रहा है, उसने फोर्स लगाया किस पर, बॉल पर फोर्स लगाया, तो वापस उसको क्या लग रहा है, ये जो फोर्स लगाया उसने बॉल पर, तो आपका फोर्स वापस कहाँ लग रहा है उसको, कहाँ फील हो रहा है, वापस फोर्स आपका स्केट पर फील हो रहा है, और वो कैसे डायरेक्शन में है, वो आपके अपोजिट डायरेक्शन में है बेटा। समझ में आ रही है बात? हाँ, कॉमन एग्जाम्पल है, अगर आप करके देखना चाहे तो आपको समझ में भी आएगा। जैसे आप बॉल फेंकोगे तो स्केट आपका पीछे की तरफ जाने की कोशिश करेगा। जैसे बहुत ही कॉमन एग्जाम्पल है क्या, ये देखो, अगर आपकी किस पर टेबल पर बुक रखी हुई है तो क्या करेगा, ग्रेविटेशनल फोर्स इसको नीचे की तरफ पुल करेगा। ये टेबल है, बुक है, सिंपल से ना, ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे की तरफ पुल करेगा, तो आपके जो ये नॉर्मल रिएक्शन है इसका, इस फोर्स की, वो कहाँ लगेगी, अपोजिट डायरेक्शन में लगेगी सर। और क्योंकि इस डायरेक्शन में कोई मूवमेंट नहीं है तो कैसी होगी, दोनों बराबर होगी, इक्वल होगी, है ना। हाँ, तो ये नॉर्मल रिएक्शन इस केस में भी क्या होगी, आपके Newton's third law को फॉलो कर रही है। कैसे, यहाँ पे जितना फोर्स अगर मान लो इसका आ, कितना फोर्स है ये, सपोज 50 न्यूटन है, मतलब 5 के जी की बुक, 5 के जी बुक होता नहीं, 0.5 मान लेते हैं, 0.5 है और जी की वैल्यू कितनी है, 10 है, तो कितना हो गया 0.5 इंटू टेन, एम जी होता है ना फोर्स, हाँ ग्रेविटेशनल फोर्स आपका, तो एम जी लगेगा इस पर। एम जी मान लो हम कितना मान लेते हैं इसको, इसको 10 मान लेते हैं, तो नॉर्मल रिएक्शन ऊपर की तरफ कितनी लगेगी बुक पर, टेबल की ये जो लगाई इसने, ये टेबल ने एम, मतलब बुक ने एम जी फोर्स लगाया किस पर, टेबल पर, राइट। तो टेबल क्या करेगी इसको वापस एम जी फोर्स, मतलब टेन न्यूटन, ये टेन न्यूटन है तो ये भी टेन न्यूटन बुक पर लगाया गया बेटा, तभी तो बुक किस में रहेगी, इक्विलिब्रियम कंडीशन में रहेगी, राइट। हाँ, कोई मूवमेंट नहीं है उसमें। तो मतलब ये ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स है। जैसे यहाँ पर देखो ये बच्चा, अच्छा इसमें टेबल का दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं। इसमें क्या क्या हम किया हमने कि ये जैसे बुक रखी हुई है, physics की बुक रखी हुई है, हाँ, तो इसको हमने यहाँ से पुश किया, जैसे ही पुश किया आपने ऐसे इसको पुश किया बुक को, है ना, बुक को तो हालांकि आराम से पुश कर सकते हैं, तो बुक को ऐसे पुश किया आपने, तो बुक ने क्या काम किया, अगर मूवमेंट नहीं हुआ, कोई मूवमेंट नहीं हुआ, तो ऑब्वियसली इसी डायरेक्शन में वापस उसने इक्वल फोर्स लगाया, है ना, अपोजिट डायरेक्शन में आपने, मतलब बुक की तरफ से क्या हुआ, हाथ पर, आपके हाथ पर। अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहा तो एक बार देखना, वॉल पर, वॉल को दबा के देखना, है ना, वॉल को जितना फोर्स आप लगाएंगे, जितना दबाते जाएंगे तो ऐसा लगेगा कि वॉल भी आपके हाथ पर उतना ही फोर्स वापस लगा रही है बेटा। यही आपका थर्ड लॉ है ना। बहुत सारे एग्जाम्पल है दुनिया भर के, हर जगह पे एग्जाम्पल दिख रहा है। अगर आपका किचन में ही जाते हो, किचन में कोई भी मतलब आपने मटकी रखी हुई है, कोई भी आपके किचन वेयर रखे हुए हैं, तो क्या हो रहा है, वो भी आपके जहाँ पर जिस स्लैब पे रखे हुए हैं वहाँ पर क्या कर रहे हैं, फोर्स लगा रहे हैं। कौन सा, ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से एमजी फोर्स लग रहा है उस पर, उस सरफेस पर, राइट। और वो सरफेस क्या कर रही है, वापस उस पर नॉर्मल रिएक्शन फोर्स लगा रही है। तो ये सिंपल से एग्जाम्पल आपने पढ़ते हैं। ये ड्रिब देखो ये क्या कर रहा है, आपके ड्रिबलिंग होती है ना, बास्केटबॉल खेला है, हाँ कुछ बच्चों ने जानते होंगे, तो ड्रिबलिंग होती है ऐसे ऐसे करके बॉल को ड्रिबलिंग करते हैं ना, हाँ। तो ड्रिबलिंग में क्या होता है, यहाँ पर देखो ये बच्चा ड्रिबलिंग कर रहा है, तो यहाँ से जैसे ही इसने बॉल यहाँ पहुँच गई तो क्या हुआ, वापस इसने मारा, तो इसने अगर एफ फोर्स लगाया बॉल पर, देखो ये इस डायरेक्शन में इसने एफ फोर्स लगाया, एक सेकेंड, ओके, ये इस डायरेक्शन में इसने एफ फोर्स लगाया, किस पर, बॉल पर, बच्चे ने, किससे, आपके हैंड, अपने हैंड से, राइट। तो क्या हुआ फिर, उसने बॉल ने उसको वापस फोर्स लगाएगी, बॉल कौन सा, कितना फोर्स लगाएगी बेटा, वापस एफ फोर्स ही लगा रही है अपोजिट डायरेक्शन में। ये नीचे की तरफ था, डाउनवर्ड डायरेक्शन में था, और ये ऊपर की तरफ। सेम कहानी यहाँ पर, जब ये ग्राउंड पर स्ट्राइक करती है बॉल, तो वहाँ पर भी इसने ग्राउंड पे जाके फोर्स लगाया, ग्राउंड को स्ट्राइक किया और कोई फोर्स लगाया, सपोज टेन टेन न्यूटन का है, फिफ्टीन न्यूटन, जो भी जो भी उसकी वैल्यू है, तो उतना ही फोर्स ग्राउंड से कितना लगता है बॉल पर, अपवर्ड लगता है। अगर बॉल पर कोई फोर्स अपवर्ड डायरेक्शन में नहीं लगता तो बॉल क्या करती, वहीं पर रुक जाती, बॉल ऊपर नहीं आती। और अगर हम जब मार रहे हैं तो हमें फील होता है कि नहीं होता फोर्स बॉल पर, जब हम जैसे ही हमने इसको ऐसे ड्रिबलिंग कर रहे हैं, यहाँ पर है, तो क्या होता है, बॉल का फोर्स फील होता है कि नहीं होता, हम जैसे इसको पुश नीचे की तरफ करते हैं तो यही जो आपको फील होता है, आपने फोर्स लगाया उस पर और वापस आपको फोर्स फील हो रहा है, यही आपके नॉर्मल रिएक्शन है, यही आपका इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन है बेटा, ठीक है। अच्छा, अब इसमें और एग्जाम्पल ले लेते हैं। देखो ये आ, ये देखो, ये वाला बच्चा ने इसने ऐसे थ्रो किया था बॉल को, कैसे ये थ्रो कर रहे हैं बॉल को, ठीक है। तो उसने क्या किया, बॉल पे फोर्स लगाया, तो बॉल क्या कर रही है, वापस बॉल उस पर बच्चे के हाथ पर वापस फोर्स लगा रही है। मतलब जो भी फोर्स होता है वो क्या हो रहा है, क्या समझ में आ रहा है इससे कि भाई जो भी फोर्स होता है वो किस में है, पेयर में है। एक एक्शन है और दूसरा रिएक्शन है, या फिर ये एक्शन मान लो, ये रिएक्शन मान लो, कोई फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एक्शन और रिएक्शन मतलब ऐसा नहीं कि भाई एक के बाद में दूसरा होता है, दोनों एक ही साथ होते हैं बेटा, दोनों एक ही साथ होते हैं। और समझेंगे इसको। अभी देखो ये रिवर में भी इसमें अगर ये क्या करता है, रिवर आपके सेलिंग कर रहे हैं, सेलिंग कर रहे हैं तो क्या कर रहे हैं, इससे आपका ये जो वुडन आ, क्या वुडन वो होता है ना, हाँ, उससे हम क्या करते हैं, इसको वाटर को आपने ऐसे पुश किया बैकवर्ड डायरेक्शन में, तो हमें हमने क्या किया, हाथ से बैकवर्ड डायरेक्शन में वाटर पे फोर्स लगाया, तो वाटर ने हम पर फॉरवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगाया और हमारी जो बोट है वो कहाँ जाएगी, वो आगे की तरफ जाएगी, है ना। ऐसे फोर्स लगाया बैकवर्ड डायरेक्शन में और बोट आगे चली जाएगी, क्योंकि किसे वाटर की तरफ से reaction force लगा, नॉर्मल reaction force लगा, और वो कहाँ लगा, क्योंकि हमने इस तरफ लगाया था तो हमें फोर्स बोट पर इस डायरेक्शन में मिला फोर्स, तो बोट हमारी इस तरफ जाएगी बेटा, ठीक है। समझ में आ रही है? बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, दुनिया भर के एग्जाम्पल्स ले सकते हो। बात कहाँ पे आती है कि इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन होती है। कैसी? इक्वल एंड अपोजिट होती है, ठीक है। हाँ, दोनों का पेयर में चलती है। फोर्स हमेशा पेयर में चलता है बेटा, ध्यान रखना, फोर्स सिंगल नहीं होता, फोर्स आपका पेयर में चलता है, एक्शन और रिएक्शन के फॉर्म में। अच्छा ये देखो, अब देखो बताओ बच, बच्चों बर्ड बर्ड जो फ्लाई करते हैं, देखकर मन तो करता होगा नहीं, हाँ फ्लाई करने का भी नहीं करता, चलो कोई बात नहीं, कुछ बच्चों को शायद करता है। तो ये बर्ड फ्लाई करते हैं तो उसमें कौन सा, मतलब किस तरह से फ्लाई करते हैं, देखो बर्ड ऐसे ऊपर की तरफ बर्ड को जाना है ये, तो क्या करेंगे, वो एयर को ऐसे पुश करते हैं। कहाँ पर पुश करते हैं, नीचे की तरफ पुश करते हैं, राइट। कैसे, उनके जो फेदर्स हैं, पंख हैं, उनसे पुश करते हैं नीचे की तरफ। अच्छा अब क्या होता है, जब उसने एयर पर फोर्स लगाया, उस एयर को कंप्रेस किया, तो एयर की तरफ से आपका कैसा वापस फोर्स आता है और वो बर्ड्स के फीदर्स पे लगता है, वापस ऐसे लगता है और पूरी बॉडी बर्ड के ऊपर की तरफ जाती है। अगर लेकिन बर्ड को अगर सामने सपोज आगे की तरफ क्या करना है, आगे की तरफ फ्लाई करना है, तो वो ऐसे इस इस डायरेक्शन में फीदर्स को ऐसे करते हैं, ये लेके आएंगे और ऐसे, मतलब ये ऐसे और ऐसे करते हैं, ये वाले मूवमेंट होता है। तो जैसे क्या करेंगे, यहाँ पर आया और उसने एयर को यहाँ से पुश किया, इधर से इधर पुश कर रहा है, मतलब एयर को कहाँ पुश कर रहा है, इस साइड में पुश कर रहा है। तो एयर कहाँ फोर्स लगाएगी, एयर आपकी अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाएगी, इस डायरेक्शन में फोर्स करेगी। तो जैसे ही इस तरह से पुश करते हैं वो एयर को, तो बर्ड आगे की तरफ फ्लाई करता है। ऊपर करना होता है, ऊपर की तरफ उठना होता है उसको, तो क्या करेगा वो, उसके जो मूवमेंट रहेगा इसका फीदर्स का, वो इस तरह से रहेगा, वो इधर पुश करेगा एयर को और वो ऊपर की तरफ उठेगा बेटा।
इसी प्रिंसिपल पर आपके कौन से एयरप्लेन एरोप्लेन काम करती है। एरोप्लेन में बेसिकली कौन से चार फोर्स होते हैं, कौन कौन से? एक तो वेट जो होता है ऑब्वियसली कहाँ काम करता है, वर्टिकली डाउनवर्ड काम करता है सर, है ना। वेट कौन सा हो, क्योंकि वेट किसकी वजह से होता है, वेट तो आपके ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से होता है। तो देखो वेट नीचे की तरफ काम करता है, वर्टिकली डाउनवर्ड काम करता है। आपका जो इंजन लगे होते हैं कौन से, ये वाले इंजन कभी देखे हैं? बिल्कुल सिंपल इंजन, मतलब सिंपल इंजन तो नहीं कहूँगा मैं, क्या करते हैं कि एयर को सामने से सक करते हैं, यहाँ से एयर सक करते हैं। ये वाले देखो, जो ये वाले डायरेक्शन है, ये इंजन है आपका, ये वाला, ये इंजन है बेटा इसका, और दोनों तरफ लगे होते हैं इंजन, कहाँ पर, विंग्स पर, जो इसकी विंग्स हो गई है एरोप्लेन की, तो यहाँ से एयर को सक करते हैं फ्रंट से। देखो फ्रंट का ये एरिया भी बड़ा होता है, ज़्यादा होता है, फ्रंट का एरिया से यहाँ से सक करते हैं और एयर को कंप्रेस करके और ज़्यादा वेलोसिटी से बाहर की तरफ, मतलब बैकवर्ड डायरेक्शन में क्या करते हैं, थ्रो करते हैं, छोड़ते हैं। तो उससे क्या होता है, उससे आपका जब पीछे की तरफ छोड़ा किसको, एयर को कंप्रेस करके, तो क्या हुआ, एयर पर फोर्स लगाया, मतलब किसने, आपके जो इंजन ने, किसके इंजन ने, एरोप्लेन के इंजन ने। तो वो क्या करेगी, जो एयर पे फोर्स लगाया वो वापस एरोप्लेन पे फोर्स लगाती है, तो उसकी वजह से एरोप्लेन में क्या, सामने की डायरेक्शन में थ्रस्ट डेवलप होता है। किसमें, कहाँ पर, कौन से डायरेक्शन में, सामने की डायरेक्शन में थ्रस्ट डेवलप होता है, मतलब सामने की तरफ उसको पुश मिलता है, राइट। तो ये तो हो गया थ्रस्ट की कहानी। वेट आपको पता लग गया कि हाँ वेट आपके ऐसे हैं। एयर कैसे जाती है इसमें, एयर आपकी जाती है यहाँ से शक करता है, देखो इसको और थोड़ा समझ लेते हैं, यहाँ से शक करता है ऐसे, सब तरफ से एयर लेता है, ठीक है, और ये फिर वापस निकल जाती है ऐसे ऐसे इंजन से। समझ में आ रही बात? हाँ, तो ये आपका थ्रस्ट का कहानी होगी। अब बताओ मुझे कि अगर एरोप्लेन एरोप्लेन को ऊपर और क्या करेगी, सामने से देखो एक चीज़ और हो रही है, थ्रस्ट अगर सामने है तो बिल्कुल एयर जो इस पर स्ट्राइक करेगी यहाँ पे, तो उसकी वजह से फोर्स कहाँ लगेगा, इसको पीछे की तरफ लगेगा, एयर ड्रैग पैदा होता है, उसको ड्रैग फोर्स बोलते हैं। ये वाला ड्रैग फोर्स कहाँ काम करता है आपका, पीछे की तरफ काम करता है, ठीक है। अच्छा अब बताओ कि एरोप्लेन जो उठती है तो किस तरह से मतलब मतलब लिफ्ट करती है एरोप्लेन ना, अगर एरोप्लेन को अपनी हाइट ऊपर लेके जानी, मतलब हाइट बढ़ानी हो या फिर हाइट डाउन करनी हो, तो क्या मैकेनिज्म होती है, क्या होता है, सोचो एक बार थोड़ा सा बेटा। अभी वही जो बर्ड ने काम किया था, मतलब इसके जो एरोप्लेन के जो विंग्स होते हैं, ये देखो मेरे हाथ की तरफ, इस इस हाथ की तरफ देखो, तो वो ऐसे होते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे इसको लिफ्ट करना होता है तो इनकी डायरेक्शन थोड़ी सी ऐसे हो जाती है, घूम जाती है ना, ऐसे ऐसे घुमाते हैं, तो क्या होता है आपका यहाँ से आपके क्या करती है, ऐसे एयर को क्या करती है, मतलब सामने जा रही है स्पीड से एरोप्लेन, एरोप्लेन जा रही है ना सामने से, हाँ, तो ऐसे इसको एयर को कंप्रेस करती है, यहाँ पर एयर पर फोर्स लगाती है, तो एयर वापस फोर्स लगाती है आपका। और ये क्या करते हैं, ये आपको लिफ्ट करने में, क्योंकि इधर जा रही है और ऊपर की तरफ उठ रही है तो एरोप्लेन मतलब ये लिफ्ट हो जाती है। इस तरह की मैकेनिज्म होती है। और जब नीचे आना होता है तो क्या होता है, आपका वापस जो ये जो विंग्स है आपकी, ये इनकी डायरेक्शन चेंज हो जाती है, इस तरह से होती है। तो फोर्स ऐसे लगाता है, मतलब एयर आपको एयर पर ये ऐसे फोर्स लगाती है विंग्स, और ये फोर्स इस पर ऐसे लगता है विंग्स पर, तो क्या करती है, नीचे की तरफ फोर्स लगता है किस पर, एरोप्लेन पे। तो इस तरह से एयर एरोप्लेन की जो लिफ्ट है वो आपके नीचे की तरफ हो जाती है, मतलब लिफ्ट फोर्स जो ऊपर की तरफ लग रहा था उठते टाइम, वो आपका नीचे लगने लगता है। समझ में आ रही है बात? तो ये जो एयर का जो फोर्स, इसने एयर पर जो फोर्स लगाया उसका रिएक्शन फोर्स पैदा होता है, नॉर्मल रिएक्शन इक्वल, मतलब ये आपका एक्शन फोर्स कौन सा जो इसने एयर पर लगाया विंग्स की हेल्प से, राइट। तो वो एयर पर, एयर ने क्या किया, इस पर रिएक्शन फोर्स दिया वापस। अगर हमें Newton's third law समझ में ठीक से नहीं आता तो आपके एरोप्लेन कभी उड़ नहीं पाते बेटा ठीक से, बड़े बड़े शिप्स नहीं बनते, है ना। उस पर भी आएंगे हम, बड़े शिप्स कैसे काम करते हैं, किस तरीके से होता है, उस पर भी आएंगे उसके बाद में। अच्छा एक चीज़ और बताओ, जो बेसिक सा है, आपकी कार एक्सेलरेट करती है या आप दौड़ते हो तो उसमें Newton's third law कोई काम करता है, एक्शन रिएक्शन का कोई बात होती है? अच्छा, आपको आगे बढ़ने में हेल्प कौन सा फोर्स करता है? आपको क्या लगता है, आपकी मसल पावर हेल्प करती है? मसल पावर से आप आगे बढ़ते हैं, आप दौड़ पाते हैं, या कोई और फोर्स से काम करता है? ध्यान करो, बताओ कैसे होता है, एक बार सोच के जवाब दो, सोचो एक बार, पॉज करके एक बार सोचो कि क्या काम करता है। तो देखो इसमें, हाँ चलो मैं बता देता हूँ क्या काम करता है। अगर आपको लगता है कि आपकी मसल पावर ही काम करती है तो ऐसा नहीं है बेटा। आपका ग्राउंड में मसल पावर, आप हवा में रहेंगे तो क्या मसल पावर काम करेगी? आपसे कितना भी जोर लगा ले आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे, है ना। और जब स्लिपरी सरफेस होता है, कैसा स्लिपरी है, मान लो टाइल्स हैं, खूब अच्छी बिल्कुल स्मूथ टाइल है और उस पर भी पानी गिरा हुआ है, तो आप कितनी मसल पावर बना लगाओ, आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे ना। यानी कि कहीं ना कहीं दूसरे फोर्स भी प्ले करते हैं। कैसे फोर्स प्ले करते हैं देखो, इससे पहले, इसको समझने से पहले हम क्या करते हैं, इसको समझते हैं। यहाँ पर बोट से आप जब किस पे, किनारे पे आते हैं, ज़मीन पर आते हैं ना, यहाँ पे बोट से उतरे तो क्या करते हैं, बोट को ऐसे ऐसे आगे बढ़ते हैं। तो बोट देखते हैं हम पीछे, ये जो पैर है आपका, ये पीछे की तरफ बोट पर फोर्स लगाता है और बोट की कंडीशन इस तरह से, मतलब बोट यहाँ से दब जाती है और यहाँ से उठ जाती है, ऊपर उठ जाती है। देखो समझ में आ रहा है?
ये वाले देखो ध्यान से, तो यहाँ पे हम आगे की तरफ बढ़े और बोट को इस पैर से नीचे दब गई, नीचे की तरफ फोर्स लगाया, मतलब बोट को स्पेशली हम क्या कर रहे हैं, हम बैकवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगा रहे हैं, इस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहे हैं, राइट, किस पर, बोट पर। तो बोट थोड़ी सी और नीचे की तरफ फोर्स लग रहा है तो बोट कैसी हो गई, टिल्ट हो गई थोड़ी सी और पीछे की तरफ जाने लगी, जिससे हमें क्या कर रहा है, बोट ने भी हमें वापस फोर्स लगाया, कहाँ पर, आगे बढ़ने के लिए। तो अब हमने बोट पर इधर फोर्स लगाया, बोट ने ऐसे फोर्स लगाया। तो अब जैसे ही आप आगे बढ़ते हो ना, ये सपोज ये इस तरह से आपने, ये ग्राउंड है, सपोज ये वाला हैंड ग्राउंड है और ये मेरा ये फुट है, तो क्या करेगा, हम आगे बढ़ते हैं तो हम देखो फुट की मूवमेंट कैसी होती है, ऐसे होती है, ऐसे उठता है, राइट। तो क्या करता है ये, ये इसको पीछे की तरफ धकेलता है ग्राउंड को, फुट हमारा पीछे की तरफ, हमारा पैर जो है पीछे की तरफ धकेलता है ग्राउंड को। तो क्या करता है, ग्राउंड हमें आगे की तरफ फोर्स लगाता है। हाँ बिल्कुल सही बात है। और अगर ये स्मूथ हुआ तो हमारा पैर जब पीछे की तरफ धकेलता है तो स्लिप कर जाता है। अगर फ्रिक्शन नहीं है वहाँ पर, फ्रिक्शन नहीं है तो क्या करेगा, वो स्लिप कर जाएगा और हम धड़ाम से नीचे गिर जाएंगे। बिल्कुल ये चीज़ होती है। तो आप ये मत सोचना कि केवल आपके मसल पावर ही काम करती है, मसल पावर, केवल मसल पावर से आप नहीं कर पाएंगे, चल नहीं पाएंगे। क्या होता है, आपके ग्राउंड से फॉरवर्ड डायरेक्शन में, ग्राउंड से फॉरवर्ड डायरेक्शन में आपको फोर्स मिलता है, उसकी वजह से आप चलते हो। आप फोर्स लगाते हो ग्राउंड पर, कहाँ पर, बैकवर्ड साइड में, और ग्राउंड आपको फॉरवर्ड डायरेक्शन में फोर्स देता है बेटा, ठीक है। ये हाँ, ये action reaction force है, इस तरह से ये हमें चलने में हेल्प करता है। अच्छा, यही जो चीज़ है ये आपके कार की मूवमेंट, देखो कार की मूवमेंट कैसे होती है। अगर आप स्लिपरी सरफेस पर कार ड्राइव करना चाहेंगे, या बाइसिकल आपने देखा, या बाइक, बाइक देखा, मोटरसाइकिल देखा, स्कूटर देखा, जो भी आप ड्राइव कर रहे हैं, अगर आप उसको स्लिपरी सरफेस पे चला सकते हैं क्या, ड्राइव कर सकते हैं? स्किड कर जाएगी बेटा, है ना, हाँ स्किड कर जाएगी। That means कि जब तक आपका फ्रिक्शन फोर्स नहीं होगा, यानी फ्रिक्शन फोर्स यहाँ पर आपको चलने में हेल्प कर रहा है, वो स्टैटिक फ्रिक्शन होता है, बाद में आएंगे फ्रिक्शन वाले चैप्टर पे आएंगे तब, तो आपको चलने में फ्रिक्शन फोर्स हेल्प कर रहा है। और यहाँ पर आपके बाइक, स्कूटर, साइकिल, कार, आपके कुछ भी बिना फ्रिक्शन फोर्स के नहीं चल पाएगी, स्किड कर जाएगी, राइट। तो वो आपको क्या करते हो, आपके इंजन से आपका फोर्स, मतलब व्हील के थ्रू कहाँ पर, कहाँ पे लगाते हैं, जैसे ऐसे व्हील घूमता है ना, ऐसे व्हील घूम रहा है आपका, तो क्या हो रहा है, मतलब कार का, तो क्या हो रहा है, पीछे की तरफ फोर्स, मतलब इसको पीछे की तरफ पुश कर रहा है, किसको, ग्राउंड को। तो ग्राउंड क्या करता है, ग्राउंड आगे की तरफ फोर्स लगाता है। देखो हमने नॉर्मल रिएक्शन वाले चैप्टर में आप, मतलब उसमें उस टॉपिक में हमने पढ़ा था कि आपके कॉन्टैक्ट सरफेस के दो कंपोनेंट बनते हैं। कौन कौन सा? एक तो कॉन्टैक्ट सरफेस के अलोंग वो होता है आपका फ्रिक्शन फोर्स, और एक उसके नॉर्मल वो आती है, नॉर्मल रिएक्शन बनती है ना, ठीक है। तो यहाँ पर कार में और आपके चलने में, मूवमेंट में आपका फ्रिक्शन फोर्स आपको हेल्प करता है। कहाँ पर? आगे की तरफ लगता है फ्रिक्शन फोर्स। हाँ, ये उल्टा दिखता है, लेकिन फ्रिक्शन फोर्स आपका कहाँ लगता है? फॉरवर्ड डायरेक्शन में लगता है। तो फ्रिक्शन ध्यान रखना हमेशा बुरा नहीं होता है। अगर फ्रिक्शन मशीन्स वगैरह में इनमें मानो उसमें क्या होता है, उसमें हमारा फ्रिक्शन दिक्कत करता है कि इसमें उसमें लुब्रिकेशन वगैरह की हेल्प से हम फ्रिक्शन को ओवरकम कर लेते हैं, क्योंकि हीट बनती है, ज़्यादा फ्रिक्शन रहेगा। लेकिन बिना फ्रिक्शन फोर्स के आप चल नहीं पाएंगे, बिना फ्रिक्शन फोर्स के आप कोई व्हीकल ड्राइव नहीं कर पाएंगे बेटा। तो ये फ्रिक्शन फोर्स का कमाल है आपका, मतलब आपने उस पर फोर्स लगाया, किस पे? ग्राउंड पे फोर्स लगाया, कार के व्हील ने फोर्स लगाया और उसको फॉरवर्ड डायरेक्शन में ग्राउंड ने फोर्स लगाया। किसके फॉर्म में? फ्रिक्शन फोर्स की फॉर्म में। बिल्कुल यही होता है। चलो ठीक है, हाँ, तो ये समझ में आ गया कार कैसे मूव करती है, कौन से action reaction force लगते हैं आपका, हम कैसे मूवमेंट कर पाते हैं, वो कैसे कर पाते हैं, राइट। आपके एरोप्लेन कैसे उड़ती है, है ना, फ्लाई कैसे करती है, टेक ऑफ कैसे करती है, लैंड कैसे करती है। और जब ये सारे फोर्स मतलब आपके लिफ्ट आपके वेट के बराबर हो जाए, मतलब एंगल इस तरह से सेट करते हैं किसका, विंग्स का, तो क्या करेगा ये? और जब थ्रस्ट आपका किसमें, ड्रैग के बराबर हो जाए ना, पीछे एयर मतलब थ्रस्ट इतना हो कि ड्रैग को ओवरकम कर ले, मतलब उसके बराबर हो जाए, ओवरकम कर दे, और आपके लिफ्ट और वेट बराबर हो जाए एरोप्लेन के, तो एरोप्लेन सेम हाइट पर सेम यूनिफॉर्म वेलोसिटी से चलती है, राइट। वो कब करती है? टेक ऑफ के बाद में जब एक हाइट अटेन कर लेती है उस टाइम पर करती है बेटा, ठीक है। हाँ, उस फोर्स को बैलेंस किया जाता है उस केस में। अच्छा, आप यहाँ पर देखो, जो हम क्या करते हैं, तैरते हैं ना, हाँ, किसमें स्विमिंग होती है, तो उसमें कैसे आपका action reaction force काम करता है। देखो तैरने में क्या होता है, स्विमिंग में पानी में हमने हाथ से पीछे की तरफ पानी को पुश करते हैं, करते हैं ना, हाँ, पीछे की तरफ पुश करेंगे तो पानी हमें आगे की तरफ पुश करेगा। हमने उसको पीछे की तरफ फोर्स लगाया, बैकवर्ड साइड में फोर्स लगाया, तो पानी हमें क्या करेगा, वाटर में क्या करेगा, आगे की तरफ फोर्स लगाता है। तो ये चीज़ हो रही है कि हमने इस पर एक्शन फोर्स लगाया बैकवर्ड डायरेक्शन में, और हमने पा, हमें पानी ने किस पे लगाया, हम पर लगाया पानी ने फॉरवर्ड डायरेक्शन में, अपोजिट रिएक्शन दे रहा है, राइट। हाँ, यही आपका यही प्रिंसिपल किस में काम आता है, बड़ी बड़ी जो शिप्स काम करती हैं ना, बड़ी मतलब शिप्स किस पे, आपके सी में ट्रांसपोर्ट एज ए ट्रांसपोर्ट का काम करती है, मतलब बहुत बड़ी साइज़ की जो मतलब इवन डिफेंस की शिप है, वॉरशिप है, वो सब चीज़ें काम करती है। उनका प्रिंसिपल सेम है कि हम जैसे एरोप्लेन में क्या कर रहे थे, हम थ्रस्ट फोर्स डेवलप कर रहे थे किसके, इंजन के हेल्प से, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, प्रोपेलर की हेल्प से आपका थ्रस्ट फोर्स डेवलप हो रहा है। और वो थ्रस्ट फोर्स कहाँ लगता है, वो पानी को पीछे की तरफ पुश करता है, कहाँ पर, बैकवर्ड साइड में। तो पानी हमें फिर क्या कर रहा है, पूरी शिप को फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है बेटा, है ना, फॉरवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगाता है, तो पूरी शिप कहाँ करती है, फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करती है। बहुत सिंपल से हैं, मतलब हर जगह आपको न्यूटन के थर्ड जो लॉ है उसका एप्लीकेशन मिलेगा। ये ये तो आप पढ़ते आ रहे हैं कि आपकी जो रॉकेट है, रॉकेट क्या करती है, रॉकेट में फ्यूल बर्न होता है। यहाँ पर ये फ्यूल बर्न हुआ और उसमें क्या बनी, गैसेज बनी, हॉट गैसेज बनी, और उन हॉट गैसेज को आपके नैरो पैसेज से पास किया जाता है। कहाँ पर, नीचे की तरफ। जब नीचे की तरफ जब मतलब उस पर फोर्स लगा, किसने लगाया भाई, रॉकेट की जो बॉडी है उसी के कारण उस पर फोर्स लगा गैसेज पे, और वो नीचे की तरफ पास हुई, है ना, बहुत हाई प्रेशर होता है बेटा। तो वो नीचे की तरफ जब पास हुई तो उस पर मतलब फोर्स लगाया रॉकेट ने, उस पर कहाँ पर, नीचे की तरफ लगाया गैस पर। तो गैस कहाँ फोर्स लगाएगी आपकी, गैस रॉकेट पर अपोजिट डायरेक्शन में, यानी ऊपर की तरफ फोर्स लगाएगी। तो ये आपकी पेयर बन गया, इक्वल एंड अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगा रहे हैं, मतलब कितना फोर्स लगाएगी, इक्वल फोर्स लगाएगी, और रॉकेट आपका लिफ्ट ऑफ हो जाएगा। अगर ये प्रिंसिपल नहीं समझ में आता तो कभी भी ग्रेविटेशनल फोर्स को ओवरकम करना मुश्किल था। मतलब जो ग्रेविटेशनल फील्ड हो गया अर्थ का, उससे बाहर जाना, यानी एस्केप वेलोसिटी वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, कभी चांद पर नहीं पहुंच पाते, कभी भी आपके क्या नहीं बन पाते, कभी सैटेलाइट नहीं बन पाते कभी भी। और आपके जो कम्युनिकेशन आज के टाइम में है, जो इंटरनेट आप यूज कर रहे हो, है ना, टीवी आप यूज करते हो, ये सब कभी हो नहीं पाते बेटा। ये किसकी वजह से है, Newton's third law. चलो न्यूटन को हम क्या करते हैं, थैंक्स बोल सकते हैं ना, हाँ बिल्कुल, अगर उनके बिना तो ये पॉसिबल नहीं था। चलो कुछ और देखते हैं। अच्छा, कुछ इंटरेस्टिंग से एक दो एग्जाम्पल और मेरे सामने आए तो वो हम डिस्कस करते हैं। अब मुझे बताओ, ये जो एप्पल ट्री है, यहाँ से क्या कर रहा है, एप्पल गिर रहा है नीचे। तो अब मुझे बताओ क्या कर रहा है, इसमें ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है ना, कौन सा फोर्स लग रहा है, एम जी। अभी तक जो हमने जो भी एग्जाम्पल देखे थे, अभी तक जितने जितने भी एग्जाम्पल हमने कंसिडर किए हैं, उनमें क्या हो रहा है, कहीं ना कहीं कॉन्टैक्ट है दोनों बॉडीज के बीच में। जैसे पानी और स्विमर के बीच में कॉन्टैक्ट है, कॉन्टैक्ट है ना, हाँ। बोट और आपके वाटर के बीच में कॉन्टैक्ट है, आपके शिप और वाटर के बीच में कॉन्टैक्ट है, राइट। आपकी कार और रोड मतलब सरफेस के बीच में, अर्थ के सरफेस के बीच में कॉन्टैक्ट है, मतलब कॉन्टैक्ट पॉइंट है ना, सब जगह पे कॉन्टैक्ट है। आपके आपका ओके सर एरोप्लेन तो हवा में उड़ता है, लेकिन बेटा एयर और एरोप्लेन के बीच में तो कॉन्टैक्ट है ना, क्योंकि वही एयर आपको उसको क्या कर रही है, हेल्प कर रही है फ्लाई करने में, जैसे बर्ड्स को फ्लाई कर, करने में हेल्प करती है वैसे ही, राइट, ओके। तो अब यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है किस पर, एप्पल पर। जो ये एप्पल नीचे गिर रहा है, इस पर क्या हो रहा है, नीचे गिर रहा है ना, अर्थ की तरफ करता है, अर्थ वर्टिकली डाउनवर्ड आता है और हर चीज़ आती है। एप्पल ही क्या, बॉल होगी तो बॉल भी नीचे की तरफ आएगी। तो अब ये मेरा क्वेश्चन है आपसे कि जब ये एप्पल नीचे गिर रहा है तो अगर इसका मास एम है तो एम जी फोर्स नीचे की तरफ लग गया इस पर। कितना फोर्स लगा नीचे की तरफ बताओ मुझे फटाफट। एम जी फोर्स लगा सर, इसका मास नीचे है तो ना, ये एम जी फोर्स है, ये तो दिखाई नहीं पड़ रहा। ओके, दूसरा कलर लेते हैं बेटा।
हाँ ये दिखाई पड़ेगा ग्रीन। तो एम जी फोर्स लगा इधर नीचे, एम जी। अब मैं ये समझना चाह रहा हूँ, बॉल का भी मास अगर एम है तो ये भी एम जी फोर्स हो गया यहाँ पर नीचे की तरफ, राइट। अब मैं ये समझना चाह रहा हूँ क्या यहाँ पे न्यूटन का थर्ड लॉ अप्लाई हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ तो कांटेक्ट तो है नहीं और एम जी फोर्स लग रहा है, तो क्या बॉल या एप्पल भी फोर्स लगा रही है अर्थ पर? पॉसिबल है ऐसा? होता है क्या? पॉज करो वीडियो को और एक बार सोचो और सोच के जवाब दो मुझे कि वास्तव में जब कांटेक्ट नहीं है दोनों बॉडीज के बीच में तो उस टाइम पर भी Action Reaction Force काम करते हैं कि नहीं करते हैं। सोचने वाला क्वेश्चन है। हो गया? चलो वापस चलते हैं अब अपनी प्रॉब्लम पर, अपने क्वेश्चन पर। तो बेटा ऑब्वियसली जब ग्रेविटेशनल फोर्स जो होता है, अगर दो बॉडीज के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स काम कर रहा है तो दोनों बॉडी एक दूसरे पर फोर्स अप्लाई करती हैं। बिल्कुल एप्पल भी अर्थ को खींच रहा है ऊपर की तरफ, लेकिन वो अर्थ को महसूस होगा क्या? अगर मतलब कोई फर्क पड़ेगा अर्थ पर? नहीं। इसका मास छोटा सा है, जरा सा है, किसका? एप्पल का। अर्थ का मास बहुत ज़्यादा है, तो अर्थ ने इस पर जी, उस फोर्स की वजह से आपका जी क्या कर दिया, एक्सेलरेशन डेवलप कर दिया इसमें, है ना, क्रिएट कर दिया किसमें? एप्पल में। और एप्पल ने कितना फो एप्पल ने कितना किया? एप्पल ने भी उसमें एक्सेलरेशन क्रिएट किया। कितना? सपोज कि एप्पल का वेट 100 ग्राम था, पॉइंट वन के जी हो गया, कितना? पॉइंट वन के जी, और जी की वैल्यू 10 है, तो कितना फोर्स लगा एप्पल ने? एप्पल पर 1 न्यूटन लगा, है ना, point one into ten, one newton हो गया। तो 1 न्यूटन फोर्स आपका नीचे की तरफ लग गया, किस पर? एप्पल पर। किसने लगाया? अर्थ ने लगाया। तो एप्पल क्या कर रहा है? एप्पल भी 1 न्यूटन अर्थ पर फोर्स लगा रहा है, कहाँ पर? अपनी तरफ खींच रहा है अर्थ को। लेकिन अर्थ को 1 न्यूटन से कोई फर्क पड़ने वाला है क्या बेटा? 1 न्यूटन से कोई फर्क नहीं पड़ेगा अर्थ को, है ना। यही बॉल का केस है, बॉल भी लगा रही है, ऑब्वियसली लगा रही है। देखो यहाँ से बॉल आपका सेम फोर्स लगाएगी, कितना? एम जी। तो ये इसमें तो क्योंकि इसमें इसका वे इसका मास कम है, मास कम है तो क्या हो रहा है, उसका हमें एक्सेलरेशन दिखाई पड़ रहा है। लेकिन अर्थ का मास कितना है? बहुत ज़्यादा है। अगर 1 न्यूटन फोर्स कितना है दोनों के बीच में? 1 न्यूटन है। एप्पल ने जो फोर्स लगाया अर्थ पर वो कितना है? 1 न्यूटन है। और उसको हम मतलब एक्सेलरेशन निकालेंगे तो कैसे दिखाई पड़ेगा, कैसे निकालेंगे भाई? फोर्स अपॉन मास, यही होगा ना। हाँ, क्या होगा एक्सेलरेशन यहाँ पर?
अर्थ का एक्सेलरेशन क्या होगा बेटा? ए अर्थ है मान लो, ग्राउंड है, तो इसका क्या होगा? एम जी फोर्स, ये वाला M G force upon earth का मास क्या होगा? अर्थ का मास तो बहुत ज़्यादा है और ये एक न्यूटन फोर्स है, कुछ समझ में नहीं आया, कुछ एक्सेलरेशन क्रिएट ही नहीं होगा, जीरो मतलब ऑलमोस्ट जीरो होगा, नेग्लिजिबल होगा ना। हाँ, तो ये बात है, ध्यान रखना। लेकिन जब आपके डिस्टेंस पर हो फोर्स दोनों कांटेक्ट, मतलब दोनों बॉडीज कांटेक्ट में नहीं हो, उस तरह के जो फोर्स है वो भी इक्वल एंड अपोजिट लगते हैं। बिल्कुल अर्थ भी एप्पल पर इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगा रही है बेटा, ध्यान रखना ये चीज़ ना, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। हाँ, ये समझ में आया, आना चाहिए आपको ना। ओके, अगर हम बात करें चार्जेस के बीच में है ना, कोई दो चार्ज है, अगर सेम चार्ज है, आपने अभी चार्ज नाइन्थ में पढ़ा होगा शायद, एट्थ नाइन्थ में आ गया वो चार्ज का, कि सेम चार्ज आपके क्या करते हैं, रिपेल करते हैं, और आपके अपोजिट चार्ज, अपोजिट नेचर के चार्ज हैं तो क्या करते हैं, वो अट्रैक्ट करते हैं, राइट। तो क्या हो रहा है यहाँ पर देखो, अपोजिट चार्ज है, मतलब सेम चार्ज है, प्लस है, ये भी प्लस चार्ज है, तो दोनों प्लस चार्ज क्या कर रहा है, इसको इधर रिपेल कर रहा है, और ये वाला प्लस चार्ज इसको इधर रिपेल कर रहा है, ठीक है। तो कैसे फोर्स लगे, इस पर जो फोर्स लग रहा है वो इस डायरेक्शन में लग रहा है, कितना फोर्स लगेगा, अगर ये फोर्स एफ है, कौन सा, ये फोर्स अगर एफ लगा रहा है, इस ये वाला चार्ज इस चार्ज पर फोर्स एफ लगा रहा है, ये एफ है फोर्स, तो ये कितना हो जाएगा, ये भी कितना होगा, एफ ही होगा सर, एफ होगा, डायरेक्शन अलग है तो माइनस एफ कह सकते हैं, है ना। सेम अगर नेगेटिव चार्ज है तो वो भी रिपेल करते हैं एक दूसरे को, तो वो भी ऐसे ही फोर्स लगाएंगे। तो क्या हो रहा है, action reaction force बन रहा है कि नहीं बन रहा है? बिल्कुल बन रहा है sir, Newton third law apply हो रहा है यहाँ पर भी। अच्छा, अपोजिट चार्ज हो गए तो अपोजिट चार्ज क्या करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। तो इसने सपोज एफ फोर्स, इसने प्लस चार्ज ने उस पर नेगेटिव चार्ज पर एफ फोर्स अप्लाई किया, तो ये हम मान लेते हैं कि एफ फोर्स है। एंड ये शायद दिखाई कम पड़ रहा है, चलो चेंज कर लेते हैं इसको। ओके, हाँ ये ले लेते हैं, ये हमारा एफ फोर्स लग गया बेटा, ठीक है। हम आ, और इसने नेगेटिव चार्ज ने पॉजिटिव चार्ज पर भी कौन सा फोर्स लगा दिया, कितना फोर्स लगाएगा, बिल्कुल सर सेम फोर्स लगाएगा। अगर आपको इसकी वैल्यू मतलब K Q one Q two by R square, बेटा ये हम क्यू ट्वेल्थ में है वैसे तो, लेकिन ये समझ लो कि फोर्स दोनों चार्ज एक दूसरे पर क्या करते हैं, इक्वल फोर्स लगता है दोनों, जब जो दो चार्ज के बीच में जो फोर्स होता है वो कैसा होता है, एक दूसरे पर इक्वल होता है, अगर चार्ज इक्वल है तो, है ना। हाँ, अनइक्वल होंगे तो, तो भी इक्वल ही लगेगा फोर्स, राइट।
अब देखो क्या हो गया, इसने इसकी वजह से इस पे फोर्स इस तरफ, अगर हम ये डायरेक्शन को पॉजिटिव माने तो इसकी इसकी वजह से नेगेटिव चार्ज पर, मतलब पॉजिटिव चार्ज की वजह से नेगेटिव चार्ज पे फोर्स इस तरफ होगा, तो ये फोर्स क्या हो जाएगा, माइनस एफ हो जाएगा इस पर। यानी यहाँ पर भी क्या हो रहा है, आपका चार्जेस के बीच में जो फोर्स होता है वहाँ पर भी Newton's third law अप्लाई होता है, एप्लीकेबल है बेटा, ठीक है, समझ में आई बात, वेरी गुड। अब ये और देखो क्या हो रहा है यहाँ पर, देखो अर्थ और मून, मून क्या करता है, अर्थ को रिवॉल्व करता है, अर्थ के चारों तरफ, है ना, हाँ बिल्कुल रिवॉल्व करता है सर। तो अर्थ और मून के बीच में भी कैसा फोर्स है, ग्रेविटेशनल फोर्स है। अगर ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं होगा, कैसी मोशन है ये, सर्कुलर मोशन है ना, हाँ ग्रेविटेशनल, तो उसमें क्या हो जाएगा, आपको सेंट्रीपिटल फोर्स लगता है, और वो सेंट्रीपिटल फोर्स अगर जीरो है, वो नहीं है, तो मून सीधा यहाँ से अगर ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा, ये वाली डायरेक्शन मूव कर रहा है, तो सीधा मून यहाँ पे निकल जाएगा बाहर, है ना, ऐसा होगा, हाँ बिल्कुल। जो सर्कुलर मोशन का जो कॉन्सेप्ट है वो आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि हाँ बिल्कुल मून ऐसे निकल जाएगा बेटा बाहर की तरफ। तो अब ये देखो इसमें क्या हो रहा है कि भाई मून आप किस फोर्स की वजह से रुका है, अर्थ ने इसको फोर्स से पकड़ के रखा है, ग्रेविटेशनल फोर्स से अपने से, राइट। तो क्या हो रहा है भाई, मून भी वापस अर्थ पर ग्रेविटेशनल फोर्स लगा रहा है, बराबर का लगेगा। जैसे चार्जेस के बीच में जो दो चार्जेस के बीच में फोर्स लगता है, वैसे ही दो जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो भी इक्वल एंड अपोजिट लगता है। हमने इस एग्जांपल में भी देखा था, राइट, भूल गए, हाँ। तो देखो सेलेस्टियल बॉडीज की जो मूवमेंट है वहाँ पर भी आपका क्या काम कर रहा है। अच्छा ये थोड़ा मतलब एग्जैक्ट नहीं होता है, ये न्यूटन्स का मतलब अप्रोक्सीमेशन है, अप्रोक्सीमेट मतलब अप्रोक्सीमेटली बराबर फोर्स होता है, इक्वल फोर्स मान सकते हैं उसको आराम से, तो ये कंसिडर कर रहे हैं। अच्छा क्या कर रहे थे कि सेलेस्टियल बॉडीज आपके इसी फोर्स की वजह से जितने भी आपके सैटेलाइट्स हैं, सैटेलाइट टेक्नोलॉजी है, जो भी कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है, वो इसी फोर्स के प्रिंसिपल पर बेस्ड है बेटा। कौन सी, कि सेंट्रीपिटल फोर्स कहाँ से प्रोवाइड हो रहा है उसको, जो सैटेलाइट घूम रहा है अर्थ के चारों तरफ घूम रहा है, जिससे आपका टीवी चलता है, कम्युनिकेशन सेटअप है, मतलब कम्युनिकेशन चैनल्स है वो चलते हैं, है ना, किसकी वजह से, उसके सिग्नल्स की वजह से, जो सिग्नल देता है ना उसके सैटेलाइट सिग्नल देता है उसकी वजह से। तो वो सैटेलाइट लेकिन क्या रिवॉल्व क्या किसकी हेल्प से करता है, ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से, और वो भी अर्थ पर सेम लगाता है, जैसे मून लगाता है, जितना फोर्स अर्थ ने मून पर लगाया उतना ही फोर्स मून अर्थ पर लगा रहा है बेटा, इक्वल एंड अपोज। चलो ठीक है बेटा, ये चीज़ पॉइंट क्लियर है मैं समझता हूँ। अब अब देखो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, उनको थोड़ा और समझ लेते हैं। ध्यान रखना आपका जो फोर्स है वो हमेशा एक्शन और रिएक्शन में काम, रिएक्शन के फॉर्म में काम करता है, मतलब पेयर में काम करता है। यूनिटी फोर्स काम नहीं करता, मतलब सिंगल फोर्स काम नहीं करता। कैसे करता है? पेयर में करता है, इक्वल एंड अपोजिट डायरेक्शन है। मान लो अगर कोई दो बॉडीज हैं ना, कांटेक्ट में है या फिर दूर दूर पे है, दूरी पे है, जैसे कि हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स या फिर इलेक्ट्रिक फोर्स, मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स होता है ना, उस तरह से है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है, उस तरह से है। तो मान लो दो बॉडीज हैं, एक ए है एक बी है, तो ए की वजह से बी पर फोर्स जो लगा वो एफ है, तो बी की वजह से ए पर जो फोर्स लगेगा वो कितना होगा? सेम फोर्स होगा, सेम मैग्नीट्यूड का होगा, लेकिन डायरेक्शन क्या हो जाएगी? डायरेक्शन अपोजिट हो जाएगी। तो ध्यान रखना क्या है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक्शन और रिएक्शन के फॉर्म में लगता है। कौन सा फोर्स आपका, मतलब पेयर में लगता है, सिंगल नहीं लगता है, एक्शन रिएक्शन के फॉर्म में लगता है। ठीक है बेटा, इक्वल एंड अपोजिट फोर्स होता है। अच्छा, दूसरा पॉइंट कि ये कोई कॉज और इफेक्ट के रिलेशनशिप में नहीं है कि भाई एक एक फोर्स आपका कॉज है और उसकी रिएक्शन डेवलप होती है, ऐसा नहीं है बेटा। दोनों फोर्स एक साथ एक ही टाइम पर लगते हैं, मतलब एक ही टाइम पर, मतलब एक को आप एक्शन मान सकते हो, दूसरे को रिएक्शन, तो दूसरे को एक्शन मान सकते हो और पहले को रिएक्शन, कुछ भी मान सकते हो, उसमें कोई बाउंडेशन नहीं है, क्योंकि दोनों फोर्स एक ही टाइम पर एक्ट करते हैं। ऐसा नहीं होता कि एक एक्ट करेगा फिर दूसरी उसकी रिएक्शन आएगी, ऐसा नहीं होता बेटा। ठीक है, तो एक ही टाइम पर, मतलब कॉज और इफेक्ट की रिलेशनशिप नहीं है, एक ही टाइम पर काम करते हैं दोनों फोर्स। अगर मान लो तीसरा पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट, कि जो हम क्वेश्चन सोल्व करते हैं ना, क्वेश्चन आते हैं हमारे पास में एग्जाम में या हमारे जो बुक में दिए हुए हैं, तो उसमें अगर हम कैसे करते हैं, फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं। तो फ्री बॉडी डायग्राम बनाते टाइम हम दोनों फोर्स को काम में नहीं लेते बेटा, दोनों फोर्स को कंसिडर नहीं करते। कौन से? एक्शन रिएक्शन, मतलब जो पेयर में हो गए ना उनको कंसिडर नहीं करते, क्योंकि अगर हम, अगर मान लो हम किसका बना रहे हैं, अगर सिस्टम का जो फ्री बॉडी डायग्राम, सिस्टम मतलब एक से ज़्यादा बॉडीज होगी और उन बॉडीज को एक सिस्टम मान लेते हैं हम, तो उसमें सिस्टम में तो क्या हो गया, आपके इंटरनल फोर्सेज क्या होते हैं, कैंसिल आउट हो जाते हैं। लेकिन अगर हम एक बॉडी का बना रहे हैं, सिंगल बॉडी का फ्री बॉडी डायग्राम बना रहे हैं, तो उसमें हम सिर्फ उस पर एक ही फोर्स काम में लेते हैं, या तो एक्शन वाला या रिएक्शन वाला कंसिडर करते हैं। और कौन सा कंसिडर करेंगे, जो उस बॉडी पर एक्ट हो रहा है, उस बॉडी पर लग रहा है ना, और एक्शन और रिएक्शन दोनों बराबर ही होते हैं। तो देखो एक बार समझ लेते हैं। सपोज कि ग्राउंड पर ये एक आपका ब्लॉक रखा हुआ है जिसका मास कितना है, एम है, तो क्या होगा भाई, आपका नीचे की तरफ फोर्स काम करेगा एम जी, कितना, एम जी ग्रेविटेशनल पुल काम करेगा, और इसका रिएक्शन फोर्स कितना काम करेगा, ऊपर की तरफ अपवर्ड डायरेक्शन में एन काम करेगा, राइट। क्लियर है? तो अब अब ये कहेंगे कि सर इसकी Reaction Force आएगी, ये तो mg इस पे नीचे की तरफ लगाया है ना, और हमारा इस पर फोर्स लगा कौन सा, देखो ये इसने फोर्स नहीं लगाया, इसके बराबर फोर्स इसने लगाया है, किसने, हमारे मतलब ब्लॉक ने लगाया है। तो इसका जब फ्री बॉडी डायग्राम हम बनाएंगे तो कैसे होगा कि भैया इस पर नीचे की तरफ ग्रेविटेशनल फोर्स काम कर रहा है, जो एक्सटर्नल फोर्स काम कर रहा है इस पर, किस पर, बॉडी पर। तो इसको पॉइंट मास मान लिया हमने और हमने mg नीचे की तरफ लगा दिया इस पर, ठीक है। इसके साथ में ही एक तो ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है इस पर, दूसरा क्या लग रहा है सर, अर्थ की वजह से भी फोर्स लग रहा है, है ना, वो क्या है आपका एन है ये, और ये कौन सा है, एन है। ये mg किसके इक्वल, और ये mg तो हम वैसे मान रहे हैं बेटा, Reaction Force जो Action Force है वो किसके इक्वल होगा, इस ब्लॉक की वजह से अर्थ पर जो Action Force होगा वो आपका एन के इक्वल ही होगा, राइट। हाँ, और ये एन किसके इक्वल होगा, ये हम अगर इसका फ्री बॉडी डायग्राम ब्लॉक का बनाते हैं तो N is equal to M G हो जाएगा। क्लियर हुआ कि नहीं? हाँ, तो सिंपल सी है, फ्री बॉडी डायग्राम हम इसको और डिस्कस करेंगे, डिटेल में करेंगे थोड़ा सा। अब ये देखो दूसरा एग्जांपल ले लेते हैं। इसका मास सपोज m है, स्मॉल m है इस ब्लॉक का, और इसको हमने हैंग कर दिया है, तो ये क्या करेगा, mg आपका नीचे की तरफ काम करेगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में, और स्ट्रिंग में सपोज टेंशन टी है। अब हमने क्या काम किया कि इस स्ट्रिंग को यहाँ से कट कर दिया, तो हम देख रहे हैं स्ट्रिंग में टेंशन कितनी होगी, यहाँ पर अपवर्ड डायरेक्शन में टी होगी, और इस स्ट्रिंग में भी टेंशन कट करने से पहले, मतलब कट करने के बाद की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, कट करने से पहले की बात कर रहा हूँ, है ना। तो यहाँ पर इस पॉइंट पर भी इसमें नीचे की तरफ टेंशन टी होगी, राइट, और ये mg आपका नीचे की तरफ काम करेगा। तो कहने का मतलब क्या है, इतनी सी बात समझ रहे हैं हम कि भाई हमारा जो फोर्स, जब हम इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे तो हम ये दोनों फोर्स काम में नहीं लेंगे कि ऊपर में कैसे इसका देखो, इसका बना रहे हैं फ्री बॉडी डायग्राम, तो ये टी हमारा अपवर्ड डायरेक्शन में काम कर रहा है, देखो, ठीक है ना। हाँ, mg नीचे की तरफ काम कर रहा है। तो हमने इसका जो पेयर है, ये वाले रस्सी के ऊपर वाले जो मतलब ये स्ट्रिंग में जो ये वाला हिस्सा पार्ट बच गया ना, इसमें जो, इसमें भी टेंशन नीचे की तरफ काम करेगा ना, टेंशन फोर्स हमने पढ़ाई है, तो हम उसको कंसिडर नहीं करेंगे ऊपर वाले को, हम केवल इसमें जो काम कर रहा है Action Force ये इसी को करेंगे। अगर इसको हम रिएक्शन मानते हैं तो केवल एक को ही काम में ले रहे हैं बेटा। हाँ, तो T इक्वल टू क्या हो जाएगा, mg, मतलब एक ही फोर्स को काम में लेना है, हमें दोनों को नहीं लेना है। इसकी वजह से भी हमने जो इसका ब्लॉक की वजह से, देखो ये ब्लॉक पर mg तो ब्लॉक पर लग रहा है, ध्यान रखना, इसमें कंफ्यूजन नहीं आना चाहिए। ब्लॉक ने सपोज इस पर फोर्स लगाया, किस पर, ग्राउंड पर एन फोर्स लगाया, कितना लगाया, देखो एक बार थोड़ा सा और कर लेते हैं इसको एक्सप्लेन। एन फोर्स लगाया बेटा इसने, ब्लॉक, ब्लॉक ने ग्राउंड पर, तो ग्राउंड ने भी उसको एन फोर्स लगाया ऊपर की तरफ अपवर्ड डायरेक्शन में, कितना लगाया, एन लगाया। तो दोनों एन हमने कंसिडर नहीं किए, सिर्फ एक कंसिडर किया जो इस ब्लॉक पर लग रहा है। ब्लॉक पर ग्रेविटेशन फोर्स एम जी लग रहा है और ग्राउंड की वजह से नॉर्मल रिएक्शन लग रहा है, लेकिन इसने ब्लॉक ने जो ग्राउंड पर नॉर्मल मतलब फोर्स लगाया था वो हम कंसिडर नहीं कर रहे हैं, ठीक है, समझ में आ गई बात? हाँ, इसका मतलब यही है। अच्छा, अब इसका कोई डेविएशन भी होते हैं क्या, इस पर भी थोड़ा आ जाते हैं कि भाई Newton's third law हमेशा एप्लीकेबल है या फिर इसका कोई डेविएशन भी है, मतलब कहीं पर ऐसी भी जगह है जहाँ पे एप्लीकेबल नहीं होता। तो ध्यान करो, हमने फर्स्ट लॉ के टाइम पर एक पॉइंट डिस्कस किया था, क्या फर्स्ट लॉ वाली क्लास में, कि भाई जहाँ पर हमारी frame of reference non inertial हो, कैसी हो, नॉन इनर्शियल हो। Non inertial frame of reference क्या होती है, मतलब जिस फ्रेम ऑफ रेफरेंस का कोई एक्सेलरेशन हो, तो ऐसी फ्रेम ऑफ रेफरेंस से जब हम फोर्स को कंसिडर करते हैं, फोर्स को एनालाइज करते हैं किसी बॉडी पर, तो उस टाइम पर Newton's third law काम नहीं करता है, मतलब it is not applicable in the case of non inertial frame of reference, right. तो ये हाँ, मतलब जहाँ पर काम नहीं करता है। दूसरा आप, और इसमें कौन से, जैसे non inertial frame of reference में आपके कौन से स्यूडो फोर्स काम करते हैं ना, स्यूडो फोर्स काम कंसिडर करते हैं, वो भी हम एक बार हमने उस क्लास में देखा था और एक बार डिस्कस करेंगे एक चैप्टर में, मतलब एक लेक्चर में, क्या कि स्यूडो फोर्स कौन कौन से कौन कौन से होते हैं स्यूडो फोर्स। आपके सेंट्रीफ्यूगल फोर्स स्यूडो फोर्स है, कोरियोलिस फोर्स काम करता है, ठीक है, मतलब उसमें न्यूटन्स के लॉ को अप्लाई करने के लिए हम स्यूडो फोर्स काम में लेते हैं बेटा, वो हम और डिस्कस करेंगे, कोई बात नहीं। अच्छा, और कहाँ पर काम नहीं करता है न्यूटन सेकंड लॉ नहीं थर्ड लॉ, आपके बॉडीज के बीच में जब सेपरेशन, मतलब उनके बीच में डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा हो जाए, तो वहाँ पर आपकी एक्शन और reaction force at the same moment आपके क्या होता है, एग्जैक्टली सेम नहीं होते, उसमें कुछ न कुछ वेरिएशन आता है। और यही केस आपका जब हम इसमें इलेक्ट्रिक फोर्स, मतलब ये देखो, मतलब एक्शन और reaction force दोनों क्या हुआ, एफ नहीं बचे, तो एक एफ हो गया, दूसरा एफ डैश हो गया, किस टाइम पर, एट ए मोमेंट, एक मोमेंट पर अगर हम किसी भी इंस्टेंट पर उसको कंसिडर करेंगे तो वो एग्जैक्टली सेम नहीं आता, उनका सम जो है वो जीरो नहीं आता जब क्या बॉडीज़ के बीच में सेपरेशन ज़्यादा हो। तो इस इस तरह के केस में आपका Newton's third law काम नहीं करता है बेटा। तो उम्मीद है Newton's third law पढ़ने में आपको मज़ा आया, आपके एप्लीकेशन अब तो समझ में आ रहे होंगे, हर जगह पे आपको Newton's third law के एक्शन और reaction force दिखाई पड़ेंगे, है ना। हाँ चलिए ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में फिर। उम्मीद है इसके, अगर आपको पढ़ने में मज़ा आ रहा है बेटा तो हमारे, मैं आप चाहूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे वीडियोज़ को लाइक करें। चलिए, wish you all the best, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।